जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस वर्ष 2020 के अंतिम तीन दिनों के सिंह राशिफल के बारे में, यानी 29 दिसंबर, 30 दिसंबर और 31 दिसंबर का दिन सिंह राशि के लोगों के लिए कैसा रहेगा, इन तीन दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, कौन सा शुभ योग बनेगा और इन सभी का प्रभाव आपकी दिनचर्या पर किस तरह से होगा, इस वर्ष का अंत और नए वर्ष की शुरुआत आपके लिए किस तरह से मायने रखती है, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में विस्तार से। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी। तो चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इन तीन दिनों में क्या ग्रह नक्षत्र होंगे, क्या योग बनेंगे। 29 दिसंबर ये मंगलवार का दिन है, शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि है जो सुबह सात बजकर चौवन मिनट तक है। उसके बाद पूर्णिमा तिथि लग जाएगी। इस दिन मृगशिरा नक्षत्र रहेगा। चंद्रमा मिथुन राशि में है, सूर्य धनु राशि पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में आ चुके हैं। इस दिन पूरा दिन रवि योग रहेगा और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर तीन मिनट से बारह बजकर चवालीस मिनट तक है। 30 दिसंबर का दिन बुधवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि सुबह 9 बजे तक, आर्द्रा नक्षत्र शाम तक रहेगा और चंद्रमा मिथुन राशि में है, सूर्य धनु राशि में है। कोई अभिजीत मुहूर्त इस दिन नहीं है। अब 31 दिसंबर जो इस साल का अंतिम दिन है, बेहद शुभ संयोगों के साथ। ये गुरुवार का दिन है और कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि होगी। शाम तक पुनर्वसु नक्षत्र है, उसके बाद पुष्य नक्षत्र लग जाएगा। चंद्रमा की स्थिति दोपहर एक बजकर अड़तीस मिनट तक मिथुन राशि में, उसके बाद चंद्रमा अपनी राशि कर्क राशि में चले जाएंगे और सूर्य धनु राशि में विराजमान है। इस दिन बड़े शानदार योग बन रहे हैं। गुरु पुष्य योग बनेगा जो बहुत ही अच्छा योग माना जाता है। सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा, अमृत सिद्धि योग बनेगा, रवि योग बनेगा, जो इस वर्ष के अंतिम दिन को खास बना रहे हैं और नए वर्ष की शुरुआत को खास बना रहे हैं। इसके अलावा दो योग पहले से चल रहे हैं, बुधादित्य योग और एक रोचक योग। तो इतने शुभ योगों के साथ इस वर्ष का अंत होने वाला है और ये जो दिन है ये बहुत महत्वपूर्ण है। किस तरह से ये भी जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सिंह राशि की हम बात कर रहे हैं। ये जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा की स्थिति 11वें भाव में है, जिसको लाभ भाव कहा जाता है।
चंद्रमा का ये गोचर बेहद शुभ है। मिथुन राशि में चंद्रमा अच्छा प्रभाव देते हैं। ग्यारहवें भाव में बहुत अच्छे रिजल्ट आपको देंगे। चंद्रमा के कारण आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी, जिसके चलते आपको एक से ज़्यादा स्रोतों से धन लाभ की उम्मीदें बनती दिखाई देंगी। हालांकि आपकी इच्छाएं बहुत प्रबल रहेंगी। जो देखिए, इच्छाएं हमेशा कभी ख़त्म नहीं होती, इच्छाएं प्रबल, लेकिन इस वक्त आपके मन में बहुत सी इच्छाएं जागेंगी जिनको आप पूरा करना चाहेंगे। यदि आपके ऑफिस की बात की जाए तो ऑफिस में आपके जो बॉस हैं उनके साथ आपके बॉन्डिंग बहुत अच्छी रहेगी, संबंध बहुत अच्छे होंगे। पुराने कुछ अटके हुए काम थे तो इस अवधि में वो बनेंगे। धन के मामले में भी अच्छा खासा लाभ आपको प्राप्त हो सकता है। ये जो अंतिम तीन दिन हैं ये आपको शुभ परिणाम देने वाले हैं और ख़ास तौर से अंतिम दिन काफ़ी शुभ परिणाम देंगे। आपके जो छुपे हुए विरोधी हैं वो भी शांत रहेंगे। अगर आपको कष्ट पहुंचाने की कोशिश भी करते हैं तो भी आपको कोई परेशानी नहीं देखने को मिलेगी। इस दौरान किसी व्यक्ति की सहायता या किसी व्यक्ति की राय आपके लिए बहुत मायने रखेगी। आपके कामकाज में कोई व्यक्ति आपको कुछ सलाह मशवरा दे सकता है जिसके कारण आपको सफलता मिल सकती है। विद्यार्थियों के लिए ये दिन बहुत अच्छा, तीनों ही दिन बहुत अच्छे रहेंगे। विद्यार्थियों को इस दौरान किसी अपने सह सहयोगी से या अपने टीचर से किसी प्रकार की सहायता प्राप्त हो सकती है। और जो जातक पिछले कुछ समय से परेशानियों का सामना कर रहे थे, कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा था, तो ये जो तीन दिन होंगे इस दौरान आपको अपनी परेशानी का रामबाण इलाज मिल सकता है। आपका कोई दोस्त, आपका कोई खास या परिवार का ही कोई सदस्य आपके लिए संकट मोचक साबित हो सकता है, तो उसके लिए भी ये समय अच्छा है। प्रेम संबंध की बात यदि की जाए तो प्रेम संबंध भी काफ़ी समृद्ध होने के आसार बने हुए हैं। साथी के साथ यदि विवाद चल रहा था तो वो शांत होगा। इस दौरान आप अपने पार्टनर के साथ कहीं घूमने की प्लानिंग भी कर सकते हैं। जो जातक दाम्पत्य जीवन में है उनके संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी, संबंध बहुत अच्छे होंगे, बॉन्डिंग अच्छी होगी, एक दूसरे की भावनाओं को आप समझेंगे, एक दूसरे का पर विश्वास ज़्यादा बढ़ेगा। अविवाहित लोग जो हैं वो इस समय अपने रिश्ते, अपने संबंधों को यानी प्रेम संबंधों को रिश्तों में परिवर्तित करने की तरफ आगे बढ़ सकते हैं। ऐसी कुछ योजनाएं आप बना सकते हैं और इन योजनाओं में परिवार का साथ मिलने का भी पूरा योग है। आर्थिक रूप से समय अच्छा है, लेकिन खर्चा ज़रूर होगा। इन दिनों में खर्चे का योग भी है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनकी कोई कीमत नहीं होती, तो ऐसी चीज़ों पर ही आप खर्चा इस दौरान करने वाले हैं।
आपकी राशि का स्वामी सूर्य है और सूर्य उन विचारों और समझौतों पर प्रकाश डालते हैं जो कुछ समय से उपेक्षित होते हैं। इस समय बुध भी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ये ऐसा समय होगा 31 दिसंबर खास तौर से जब आपके पास वो अवसर होंगे जिनकी आपको चाह थी और आप अपनी व्यवस्था को अच्छा कर पाएंगे। ये आप, ये समय अवधि में आप अगर कहीं नौकरी के लिए आपने अप्लाई किया हुआ है तो आपको इंटरव्यू के लिए भी कॉल आ सकती है। तो कई तरह के जो परिवर्तन है वो आपको देखने को मिलेंगे। इस दौरान आप अपने किसी, किसी भी बिगड़े हुए काम को बना सकते हैं। सारी अड़चनें दूर होंगी, पेंडिंग कार्य आपके पूरे होते हुए दिखाई देंगे। शोध कार्य में जो लोग लगे हुए हैं उनको भी लाभ की संभावनाएं बनेंगी। और जो डेली इनकम वाले लोग हैं, दुकानदारी करने वाले लोग हैं, ग्राहकों की पसंद के मुताबिक स्टॉक मेंटेन करेंगे। सेहत के लिए ये जो समय है ये ठीक ठाक रहेगा, मिला जुला असर डालेगा आपके लिए। लेकिन घरेलू मामलों में समझदारी से काम लेंगे। घरेलू मामले अच्छे रहेंगे लेकिन फिर भी समझदारी से काम लेना होगा। छोटी मोटी बातें होती हैं तो परिवार में बेहतर प्रदर्शन आपका रहेगा और आपकी सराहना भी होगी, परिवार के सदस्य आपकी प्रशंसा भी करेंगे। बुजुर्गों की सलाह, घर के बड़ों की सलाह आपके लिए बेहद काम आएगी, बेहद कारगर साबित होगी। अपने हित से जुड़े विषयों पर आप अपने पक्ष को मजबूती से रखेंगे तो सब कुछ अच्छा रहेगा। प्रेम संबंध भी अच्छा है, स्वास्थ्य भी ठीक ठाक रहने के आसार इस दौरान बने हुए हैं। अब 31 दिसंबर का जो दिन है, जो ये शुभ योग बन रहे हैं, गुरु पुष्य योग, सर्वार्थ सिद्धि योग, अमृत सिद्धि योग, तो इन योगों में जब आप किसी कार्य की शुरुआत करते हैं, एक तो आइडियाज़ बहुत आते हैं, अच्छे आइडियाज़ बहुत आते हैं, तो अपने आइडियाज़ को आप नोट करके रख सकते हैं। कोई शुभ कार्य करना है तो कर सकते हैं। अपने घर के बड़े बुजुर्गों की सेवा ज़रूर करें, ये आपके लिए, उनका आशीर्वाद आपके लिए अमृत साबित हो सकता है। इस वर्ष का अंत और नए वर्ष की शुरुआत बेहद खास होने वाली है। इसको आपको बस खास बनाना है, किसी भी तरह का क्लेश नहीं करना है, अपने इष्ट देव को याद रखना है। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके।